हेलो क्लास, मैं Arvind sir. आज आपके बीच में हम मुगलकालीन इतिहास का पार्ट फोर लेकर पेश हुए हैं, जिसमें आज हम शाहजहां के बारे में विस्तार पूर्वक वर्णन करेंगे। शाहजहां शाहजहां का शासनकाल 1627 ईस्वी से लगा करके सोलह ईस्वी के बीच माना जाता है। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। बचपन का नाम क्या था? खुर्रम था। शाहजहां का पूरा नाम शिहाबुद्दीन मुहम्मद शाहजहां था। शाहजहां का विवाह मुमताज़ महल से हुआ था, जिसका वास्तविक नाम अर्जुमंद बानो बेगम था। यानी मुमताज़ महल का जो वास्तविक नाम क्या था? अर्जुमंद बानो बेगम था। शाहजहां ने दिल्ली के निकट शाहजहानाबाद नगर की स्थापना की और आगरा से राजधानी दिल्ली में परिवर्तित कर दी थी। यानी आगरा के बाद जो नई राजधानी बनाई दिल्ली की, दिल्ली को उसने राजधानी बनाई थी। इसे आजकल की पुरानी दिल्ली के नाम से भी जाना जाता है। नोट, सबसे प्रमुख विशेष बिंदु इस यहाँ पर ध्यान देंगे हम। इस पुरानी दिल्ली में एक दुर्ग का निर्माण कराया गया, दुर्ग अर्थात एक किले का निर्माण कराया गया, जिसे लाल किला या किले ए मुबारक के नाम से जाना जाता है। तो लाल किला हमारा कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। तो दिल्ली में एक दुर्ग बना था, उसी दुर्ग का नाम लाल किला नाम पड़ा था। इसी किले में दीवाने ए आम, दीवाने ए खास का निर्माण कराया था। शाहजहां ने लाल किले में दीवाने ए आम और दीवाने ए खास, इन इमारतों का निर्माण मुगल काल में शाहजहां के द्वारा कराई गई थी। शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल भी कहा जाता है। स्थापत्य कला का स्वर्ण काल ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि शाहजहां स्थापत्य कला में सबसे ज़्यादा विश्वास रखता था और अनेक प्रकार की इमारतों को बनाने में उसका महान योगदान था, क्योंकि शाहजहां ने अपने शासनकाल के दौरान अनेक भव्य इमारतों का निर्माण करवाया था, जैसे दिल्ली का लाल किला, दिल्ली की जामा मस्जिद, आगरा की मोती मस्जिद, दीवाने ए आम, दीवाने ए खास दिल्ली में है जो, ताजमहल आगरा। शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ महल का मकबरा आगरा में बनवाया, जो ताजमहल के नाम से प्रसिद्ध हुआ। ताजमहल का वास्तुकार उस्ताद ईसा खां था।
ताजमहल को बनाने के लिए संगमरमर का प्रयोग किया गया। वह संगमरमर मर मकराना अर्थात राजस्थान से लिया गया। इसी कारण शाहजहां के शासनकाल को संगमरमर का काल भी कहा जाता है, क्योंकि सर्वाधिक संगमरमर, सबसे ज़्यादा जो संगमरमर प्रयोग किया गया था मुगल काल में, वह शाहजहां के शासनकाल में था। विशेष यहाँ पर हम ध्यान देंगे, शाहजहां के शासनकाल को द्वितीय स्वर्ण काल के नाम से भी जाना जाता है। द्वितीय, इस प्रकार शाहजहां के शासनकाल को द्वितीय स्वर्ण काल, संगमरमर का काल, स्थापत्य कला का काल आदि कई नामों से जाना जाता है। शाहजहां ने सिजदा प्रथा को समाप्त कर दिया था। इन्होंने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत, इलाही संवत संचालित किया गया था अकबर के द्वारा, तो उसी संवत को बदल करके शाहजहां ने हिजरी संवत लागू कर दिया। शाहजहां ने न्याय के लिए बुधवार का दिन निर्धारित किया था। संस्कृत के एक महान कवि थे जिनका नाम था जगन्नाथ। शाहजहां ने उन्हें महाकवि राय की उपाधि प्रदान की थी। शाहजहां के पुत्र दारा शिकोह, सूजा, औरंगजेब व मुराद थे। इनमें से सबसे जो बड़े पुत्र थे वो दारा शिकोह थे। दारा शिकोह सर्वाधिक विद्वान व्यक्ति था जिसने फारसी भाषा में भगवत गीता व रामायण का अनुवाद किया था। तो सर्वाधिक विद्वान जो उनका सुपुत्र था वो था दारा शिकोह। शाहजहां की मृत्यु सोलह ईस्वी में आगरा किले में अपने पुत्र औरंगजेब के द्वारा कैद करने से हुई थी। तो इनका पुत्र औरंगजेब था जिसने क्या किया था, शाहजहां को किले में डलवा दिया था और वहीं पर शाहजहां की मृत्यु हो गई थी। Thank you class.